बारिश के मौसम में अगर गर्मा गर्म क्रिस्पी पकौड़े मिल जाए तो क्या ही कहना। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत है आपका Jyoti ki pakshala में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे कॉर्न के क्रिस्पी पकौड़े एकदम restaurant style, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक भुट्टा लिया था, फ्रेश भुट्टा, उसे छुटा लिया है और ये एक कटोरी भुट्टा दाना है, कॉर्न है। तो अब हम सबसे पहले इसको क्या करेंगे, इसमें से आधा भुट्टा को ना दरदरा पीसेंगे। एक जार लेंगे, इसमें डाल देंगे आधा भुट्टा को और दरदरा पीसेंगे। तो ये आधा भुट्टा को डाल दिया है कॉर्न को, और फ्रेश कॉर्न में ना ये धागा रहता है सन, इसे साइड कर देंगे। एक दो रह गया था। अब इसे ये देखिए पल्स मोड पे रोक के चलाएँगे, फिर रोकेंगे, चलाएँगे, ऐसे करके दो से तीन बार में ही ऐसा दरदरा हो जाता है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं एक बाउल में। तो पहले पिसा हुआ कॉर्न को डाल देते हैं, फिर बचा हुआ जो कॉर्न है इसे भी डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे ये दो बड़ा चम्मच बेसन, और ज़रूरत अगर लगेगा तो बाद में फिर और डालेंगे। अब हम इसमें एक बड़ा प्याज को कट करके डालेंगे। तो ये इस तरह से मैंने छोटा-छोटा टुकड़ों में काटा है। अब हरी मिर्च स्वाद के अनुसार डालेंगे, जितना भी तीखा पसंद हो। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन को कूट करके डाल रही हूँ। थोड़ा सा धनिया पत्ता को बारीक कट करके, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, छोट आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच गरम मसाला, और ये थोड़ा सा बिल्कुल ऑप्शनल है कश्मीरी लाल मिर्च, और दो पिंच हींग, स्वाद के अनुसार नमक, और ये कॉर्नफ्लोर है, तो आपके पास अगर है तो कॉर्नफ्लोर डाल दीजिए, नहीं तो चावल का आटा इसे भी आप डाल सकते हैं। तो ये डेढ़ चम्मच के करीब में मैं कॉर्नफ्लोर डाल दे रही हूँ। अब इसे मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, बिना पानी डाले हुए ही मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा भुरभुरा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा और एक चम्मच बेसन डाल देंगे और मिक्स करेंगे। और ये अजवाइन मैं भूल गई थी तो एक छोटा चम्मच अजवाइन को हाथों पे अच्छे से रगड़ के और ये आधा छोटा चम्मच कलौंजी इसे भी मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करके फिर अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो उसके लिए पहले मैंने ये तेल गर्म होने डाल दिया था तो चेक करेंगे। तेल गर्म हो चुका है तो अब हम थोड़ा सा इसमें सावधानी रखना होता है, क्योंकि कॉर्न कभी-कभी उड़ता है तो इसलिए जब डालेंगे ना लगे कि कॉर्न उड़ रहा है तो इस तरह से फेस को बचाने के लिए आगे से कवर कर देंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि हमेशा उड़े, कभी-कभी एक आध उड़ जाता है। तो इस तरह से हम डाल देंगे और फिर मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे गोल्डन ब्राउन होने तक, क्रिस्प होने तक फ्राई करेंगे। तो इस तरह से अलटते पलटते हुए इसे फ्राई कर लेंगे, क्योंकि हाई फ्लेम पे करेंगे ना तो जल सकता है, तो लो टू मीडियम फ्लेम पे ही करेंगे। तो बस फर्स्ट बैच निकल गया, ये दूसरा बैच है। तो इसी तरह से हम इसे फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरी आने वाली जो वीडियो होगी ना उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। और पेज पे अगर देख रहे हैं तो पेज को भी फॉलो कर लीजिए। तो बातों बातों में ये सेकंड बैच भी तैयार है और ये थर्ड बैच भी। तो ये देखिए एक bhutte से कितना सारा पकौड़ी बनके तैयार है। तो आप भी इस तरह से बनाइए, खाइए, एकदम बिल्कुल restaurant style है। और अगर आपको धनिया पत्ता की चटनी की recipe चाहिए तो मैं, मैंने पहले भी डाली है, तो उसकी लिंक मैं डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से देख सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय राम जी की।